देखिए गाइस, Railway_RPF 2024 की न्यू भर्ती आ चुकी है और इसके ऑनलाइन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें सिपाही के 4208 पद और दरोगा के चार सौ बावन पद हैं। तो आपको इसमें सिलेक्शन कैसे लेना होगा, पूरे तीन महीने का स्टडी प्लान आपको कैसे बनाना है, सिर्फ तीन महीने की पढ़ाई में आप RPF में सिलेक्शन ले सकते हैं। तीन अचूक मूल मंत्र मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा वॉच करना है आप लोगों को, तभी आपकी हर बात अच्छे से समझ में आएगी। जीरो से तैयारी करनी होगी आपको और लास्ट तक आपको तैयारी कैसे करनी है तीन महीने तक, तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। जो भी नए बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पूरे तीन महीने का स्टडी प्लान समझ लीजिएगा हर बात को अच्छे से। आप लोगों को पता है कि RPF 2024 की नई भर्ती आ चुकी है और इस भर्ती का इंतज़ार बहुत सारे ऐसे बच्चे थे, वो बहुत ही बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहे थे। और इसमें देखिए कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा रहने वाला है इस बार, क्योंकि काफ़ी समय के बाद ये भर्ती आई देखने को मिली है। लास्ट जो भर्ती आप लोगों की आई थी वर्ष 2018 से 19 के बीच में लास्ट भर्ती आप लोगों की आई थी, तब जाकर अब ये भर्ती आई है। अगर आपको इसमें सिलेक्शन पाना है तो सबसे पहले आपको जान लेना आवश्यक है कि आप जब आप किसी भी तैयारी करते हैं, किसी भी भर्ती की तैयारी करते हैं, उस भर्ती के बारे में और उस भर्ती से संबंधित सारी जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। तो क्या है सारी जानकारी, वो तो मैं आपको दे दूंगा। RPF कांस्टेबल भर्ती 2024 उम्मीदवारों को भारतीय रेलवे के भीतर केंद्र सरकार की नौकरी सुरक्षित करने का अवसर प्रदान करती है। देखिए, ये जो आपकी नौकरी होती है, ये नौकरी केंद्र सरकार के अंतर्गत आती आती है, आपको पता होगा। और इसका जो एग्जाम होता है सीबीटी यानी कंप्यूटर आधारित ये आपका एग्जाम होता है। आपको रिटन एग्जाम जो देना होगा वो आपको कंप्यूटर पर आपको एग्जाम देना होता है। जो नए बच्चे हैं जो पहली बार RPF का एग्जाम देंगे, उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है। चयन प्रक्रिया में कंप्यूटर आधारित परीक्षण सीबीटी शामिल है, जिसके बाद शारीरिक सहन शक्ति परीक्षण, यानी जब आप रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे, रिटन एग्जाम पास कर जाएंगे, उसके बाद शारीरिक सहन शक्ति परीक्षण पीटी, उसके बाद मेडिकल टेस्ट एमटी, फिर उसके बाद दस्तावेज सत्यापन जैसे मूल्यांकन शामिल हैं। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। भूमिका के आधार पर मानदंड भिन्न होते हैं। यह निर्दिष्ट करते हुए कि कांस्टेबल की आयु 18 से 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। अगर आपकी एज 18 से 28 साल के बीच में अगर आपकी एज है कांस्टेबल में, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। वहीं उप निरीक्षकों की आयु 20 से 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो सीआरपीएफ की तैयारी करते हैं, बीएसएफ की तैयारी करते हैं, आईटीबीपी की तैयारी करते हैं। तो एक ही भर्ती को ना आधार मानकर आप दूसरी भर्तियों की भी तैयारी करें आप लोग, क्योंकि भर्तियां बहुत ही आ रही हैं इस बार।
और भर्तियाँ तो आ रही हैं, लेकिन आपको सिलेक्शन कैसे पाना होगा, सिलेक्शन को पाने के लिए उसके अंदर की जड़ तक की जाइए कि उसमें क्या मांगा जा रहा है, सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, कैसे तैयारी करें, वगैरह वगैरह। तो इसमें कांस्टेबल की आयु 28 से 18 से 28 और एसआई की आयु 20 से 28 के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। और आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। योग्यता की अगर हम बात करें तो इसमें देखिए कांस्टेबल के पद के लिए जो योग्यता आपकी रहेगी वो होनी चाहिए कक्षा 10 यानी मैट्रिक। मैट्रिक पास हैं अगर आप, और अगर आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको कक्षा 10 पास होना जरूरी है, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। आपने कक्षा 10 किसी भी बोर्ड से किया हो, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एसआई की अगर हम बात करें तो एसआई में देखिए अगर आप ग्रेजुएशन हैं, अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है तब आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बिल्कुल क्लियर मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। अब बात आ जाती है इसके सिलेबस की। अगर आप किसी भी भर्ती की तैयारी करते हैं तो इसके सिलेबस में जान लेना अति आवश्यक है, क्योंकि सफलता का जो मूलमंत्र होता है वह यही होता है कि आप उसके सिलेबस के बारे में जानिए। जब तक आप सिलेबस को जानेंगे नहीं तब तक आप तैयारी अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो इसका सिलेबस क्या रहेगा, देखिए सफलता का लक्ष्य रखने वाले प्रत्येक उम्मीदवारों को RPF कांस्टेबल सिलेबस 2024 और परीक्षा पैटर्न को अच्छी तरह से समझना चाहिए। रेलवे सुरक्षा बल RPF कांस्टेबल भर्ती के लिए तैयारी कर रहा है और विस्तृत आधिकारिक अधिसूचना आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दी गई है, यानी इसके ऑनलाइन फॉर्म भरना जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। चलिए इसका सिलेबस देख लेते हैं, सॉरी एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं, क्या कैसा क्या क्या रहेगा। इसमें देखिए सिलेबस की अगर हम बात करें तो RPF कांस्टेबल सिलेबस में विभिन्न विषय शामिल हैं। उम्मीदवारों के लिए यह समझना आवश्यक है कि पाठ्यक्रम तीन प्रमुख विषयों में संरचित हैं। जैसे कि इसमें देखिए सामान्य जागरूकता से क्वेश्चंस होंगे, अंकगणित होगा और सामान्य बुद्धि और तर्क होगा। इसमें सामान्य जागरूकता, मैथ और रीजनिंग, ये चीज़ें पूछी जाएंगी इसमें, ये आपको ध्यान रखना है। और उम्मीदवारों के लिए प्रभावी ढंग से तैयारी करने के लिए इसमें यह भी बताया जा रहा है, विषयवार RPF कांस्टेबल पाठ्यक्रम 2024 की ठोस समझ महत्वपूर्ण है। प्रत्येक विषय के पाठ्यक्रम को समझने से उम्मीदवारों को अपने अध्ययन सत्र के दौरान विषयों को कवर करने में सहायता मिलती है। RPF कांस्टेबल सिलेबस 2000 की विस्तृत जो जानकारी है वो तो मैं आपको बता दूंगा कैसे क्या जान, मतलब आपको तैयारी करनी है। यह देखिए आपका एग्जाम पैटर्न है। इसमें देखिए सामान्य जागरूकता से 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 50 नंबर के, मैथ से 35 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 35 नंबर के, और सामान्य बुद्धि एवं तर्क यानी रीजनिंग से 35 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 35 नंबर के। पेपर को हल करने के लिए आपको दिया जाएगा 90 मिनट का समय और इसमें निगेटिव मार्किंग भी होगी।
RPF भर्ती 2024 के लिए जो तैयारी है, जो मुख्य पॉइंट हैं कि आपको तैयारी कैसे करनी होगी, वो भी जान लीजिए आप लोग। परीक्षा पैटर्न को समझे, परीक्षा पैटर्न से खुद को परिचित करें, जिससे प्रत्येक अनुभाग के लिए प्रश्नों की संख्या, अंकन योजना और परीक्षा की अवधि शामिल है। तो अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं, किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको परीक्षा पैटर्न समझना ज़्यादा जरूरी होता है। तो सबसे पहले आप परीक्षा पैटर्न समझ लीजिए कि किस सेक्शन से कितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, किस पार्ट से कितने नंबर के क्वेश्चंस आएंगे और कितने कितने समय का ये पेपर होगा, वगैरह वगैरह। वो तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। एक अध्ययन कार्यक्रम बनाएं। अगर आप RPF की तैयारी कर रहे हैं तो एक अध्ययन कार्यक्रम बनाएं, एक अध्ययन कार्यक्रम की योजना बनाएं जो आपकी ताकत और कमजोरियों के आधार पर प्रत्येक विषय के लिए पर्याप्त समय आवंटित करें। लगातार शेड्यूल पर टिके रहें, क्योंकि आप लोगों के पास सिर्फ तीन महीने का समय है और तीन महीने में आप एक अच्छी रणनीति के साथ तैयारी कर सकते हैं। बेसिक्स पर ध्यान दें, जैसे कि सामान्य जागरूकता, अंकगणित और रीजनिंग जैसे विषयों में अपने बेसिक्स को मजबूत करें। उन्नत विषयों पर आगे बढ़ने से पहले मौलिक अवधारणाओं को अच्छी तरह से समझें। कहने का मतलब यह है कि मैथ हुआ, रीजनिंग हुआ, इसमें आप शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करें, ये एक तरीका है। सामान्य जागरूकता, इसको तो आपको पढ़ना ही होगा, लेकिन मैथ और रीजनिंग जो होता है ये बिल्कुल ठोस नंबर होते हैं। अगर आपका क्वेश्चन सही है बिल्कुल एकदम, तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे आपको। अंकगणित और रीजनिंग की बात कर रहा हूं, बिल्कुल यूनिक नंबर इसमें मिलते हैं, बिल्कुल ठोस रणनीति के साथ में। नियमित रूप से अभ्यास करें। देखिए, मैथ और रीजनिंग अभ्यास करने के लिए होगा। अगर आप मैथ और रीजनिंग की अभ्यास करेंगे, मैथ और रीजनिंग का, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है आप लोग पेपर में कर पाएंगे। नियमित रूप से अभ्यास करें, अपनी गति और सटीकता में सुधार के लिए पिछले वर्ष के प्रश्न पत्रों का अभ्यास करें और नियमित रूप से मॉक टेस्ट दें। इससे आपको परीक्षा पैटर्न को बेहतर ढंग से समझने में भी मदद मिलेगी। अपडेट रहें, जैसे कि इसमें सामान्य जागरूकता से लगभग 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें करंट अफेयर्स भी होगा। खुद को करंट अफेयर्स से अपडेट रखें, खासकर रेलवे क्षेत्र से संबंधित, क्योंकि परीक्षा में हाल ही की घटनाओं पर प्रश्न पूछे जा सकते हैं। विश्वसनीय अध्ययन सामग्री का उपयोग करें। RPF परीक्षा की तैयारी के लिए अनुशंसित मानक अध्ययन सामग्री और पुस्तकों का संदर्भ लें। बेहतर समझ के लिए ऑनलाइन संसाधनों और वीडियो ट्यूटोरियल का उपयोग करें। जो बच्चे, बहुत सारे ऐसे हमारे बच्चे हैं जो ऑफलाइन भी तैयारी करते हैं और ऑनलाइन भी तैयारी करते हैं, तो आपको जो अच्छा लगे, ऑनलाइन से अगर आपको अच्छे संसाधन मिल रहे हैं तैयारी करने के लिए तो ऑनलाइन का सहारा लें, अगर ऑफलाइन मिल रहा है तो ऑफलाइन से भी आप तैयारी कर सकते हैं। काफ़ी सारे कोचिंग संस्थान हैं जो खुल चुके हैं।
समय प्रबंधन पर ध्यान दें। देखिए, आपको ये मान के चलिए कि आपको लगभग नब्बे मिनट का समय मिलेगा। पचास क्वेश्चन तो देखिए इसमें सामान्य अध्ययन से होंगे और पैंतीस क्वेश्चन आपका मैथ से पूछा जाएगा और रीजनिंग में भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ये तो क्लियर है। क्योंकि शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से अगर आप मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन को सॉल्व करने में अगर कामयाब हो गए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है पेपर में अटेम्प्ट कर पाएंगे और आप कट ऑफ के दायरे में आ जाएंगे। अपनी तैयारी के दौरान मॉक टेस्ट में समय प्रबंधन तकनीकों का अध्ययन का अभ्यास करें ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि आप आवंटित समय सीमा के भीतर परीक्षा पूरी कर सके हैं। तो मॉक टेस्ट जरूर लगाएं आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा डेली एक मॉक टेस्ट जरूर लगाएं। कमजोर क्षेत्रों पर काम करें। अपने कमजोर क्षेत्रों की पहचान करें और उन्हें सुधारने के लिए अतिरिक्त समय दें। यदि आवश्यक हो तो सलाहकारों से सहायता लें या कोचिंग कक्षाओं में शामिल हों। जैसे कि आपका कोई विषय सब्जेक्ट कमज़ोर है या विषय कमज़ोर है आपका, तो आप अपने दोस्त के साथ में डिस्कशन करें आपस में, ये क्वेश्चन कैसे होगा, ये क्वेश्चन कैसे होगा। आपस में जब डिस्कशन करेंगे तो क्वेश्चन जो है वो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। स्वस्थ रहें पौष्टिक भोजन खाकर, पर्याप्त नींद लेकर और नियमित व्यायाम करके एवं स्वस्थ जीवन शैली बनाए रखें। प्रभावी अध्ययन के लिए स्वस्थ शरीर और दिमाग आवश्यक है। तो जब आपका स्वस्थ शरीर रहेगा तो पढ़ाई मन, पढ़ाई जो है आपका मन पढ़ाई में लगेगा, ये तो क्लियर है। तो अच्छा भोजन करें, नशा पत्ती बिल्कुल भी ना करें, मोबाइल कम चलाएं, ज़्यादा मोबाइल में भी ना घुसें। जब मोबाइल का काम हो तभी मोबाइल आप लोग मोबाइल को चलाएं, क्योंकि ये जो समय है आपका बहुत ही अच्छा समय है, क्योंकि रेलवे में काफ़ी समय के बाद वैकेंसी आई है। अगर आप इसमें सेट हो जाएंगे तो जीवन आपका सुधर जाएगा, ठीक है। तो हमारी दी गई जानकारी आप लोगों को कैसी लगी और हम आज का वीडियो हमारा कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि आत्मविश्वास बनाए रखें। अपनी तैयारी के दौरान खुद पर विश्वास रखें और सकारात्मक रहें। परीक्षा के दौरान शांत रहें और अच्छा प्रदर्शन करने के लिए अपनी क्षमताओं पर भरोसा रखें। याद रखें, लगातार प्रयास और समर्पण RPF भर्ती 2024 परीक्षा में सफलता की कुंजी है। आपको तैयारी के लिए मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर तो बनता ही। चैनल पर नए हैं जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।